Hello everyone, Welcome to Data Cables. Today we are going to introduce USB Printer Auto Switch. You will explain further details in Hindi for easy understanding. USB Printer Auto Switch से आप एक प्रिंटर को दो कम्पीटर में इस्तमाल कर सकते है. USB Printer Auto Switch को इंस्टॉल करने के लिए आपको तीन USB Printer Cable की ज़रूरत पड़ेगी. जब आप इस Switch का Box उपन करेंगे तो आपको इसके अंदर से एक Driver CD मिलेगी. आपको वो Driver CD के अंदर दिया गया Software दोनों कम्पीटर के अंदर इंस्टॉल करना है. ज़्यादा जानकरी के लिए Box के अंदर दियी गई Manual से आप पता लगा सकते है. आपको आपके प्रिंटर का केबल स्वीच के अंदर लगाना है और दूसरे दो प्रिंटर केबल कम्पीटर से स्वीच तक कनेक करना है. अब आपको जिस भी कम्पीटर से प्रिंट निकालनी है उस कम्पीटर में आपको Ctrl प्लस F11 साथ में प्रेस करना है. अगर आप computer A से print निकाल रहे थे और अब आपको computer B से print निकालनी है तो आपको computer B में control प्लस F11 एक साथ में प्रेस करना है और आपका printer computer B से connect हो जाएगा इस तरीके से आप बिना कोई परेशानी के auto printer switch easily use कर सकते है